Hello everyone, welcome to this session of Testbook Super Coaching. Myself Preeti, your paper 1 faculty. तो जैसे कि कल आप लोगों का एग्जाम है, तो मैं आज आप लोगों के लिए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेके आई हूँ जो कि लास्ट मिनट रिवीजन में काफ़ी मदद करेंगे। मिक्स यूनिट से आप लोगों के टॉपिक रहेंगे जो कि आप लोगों के लिए लास्ट मिनट रिवीजन में काफ़ी बार होता है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को अगर आप कवर कर लेते हैं तो हो सकता है कि लास्ट मिनट पे वही आप लोगों के टॉपिक एग्जाम में आप लोगों को देखने को मिले। So I hope audio, video, PPT everything is fine and we can start the session. So quickly like and share this important session and subscribe the channel as well. और these are the timing of our free classes, जिसमें 10 o'clock हमारी क्लास जाती है ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे को यूट्यूब पे और 11:30 सेम डेज पे आप लोगों का ऐप पे रहेगी। इस वीक थोड़ा सा टाइमिंग्स अप एंड डाउन कर सकता है ऐप क्लास का, just because of I am not at my location, ठीक है। बाकी आगे से जो भी चीजें रहेंगी वो आपकी रूटीन के अंदर जैसे चलता है वही सारी चीजें हैं। कोई भी आपका डाउट है आप इस नंबर पे कनेक्ट कर सकते हैं। आपको पता है दिसंबर बैचेज भी शुरू हो चुके हैं, तो आपके कोई डाउट है पेड बैचेज के regarding then you can connect over here. उसी के साथ साथ इंपॉर्टेंट पीडीएफ अगर आप लोगों को चाहिए तो इंपॉर्टेंट पीडीएफ नोट्स जो भी वाईटी सेशन कंडक्ट होते हैं वो सारा कुछ आप लोगों को यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। आपका कोई डाउट है मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं, राइट। और उसी के साथ साथ आज जो मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको कराने वाली हूँ, ठीक है, आज जो मैं इंपॉर्टेंट टॉपिक कराने वाली हूँ जिसमें आपका लॉजिकल इक्विवेलेंस, मैं लिस्ट बता देती हूँ टॉपिक की, लॉजिकल इक्विवेलेंस रहेगा, रैपिड रिवीजन रहेगा ये आपका। नेक्स्ट एक टॉपिक रहेगा आपका square of opposition. Next number third पे टाइप्स ऑफ मेमोरी, नंबर 4 पे इंटरनेट टर्म्स, नंबर 5 OSI model. बहुत रैपिड तरीके से रिवाइज कराऊंगी ये वाला पार्ट में आपका। नेक्स्ट आप लोगों का आता है इंपॉर्टेंट कमीशन और कमेटी, इंपॉर्टेंट कमीशन और committee, right. After that OSI model आपका आ चुका है यहाँ पर। उसी के साथ साथ और भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि इस सेशन के अंदर हम लोग कवर कर सकते हैं, ठीक है। और इन the same way जैसे कौन सी रेगुलेटरी बॉडी है, किस चीज का काम करती है, NEP 2020 के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, ठीक है। अब यहाँ पर हम एक एक करके टॉपिक को शुरू करते हैं। बाकी अभी तक आप लोगों ने अगर ऐप डाउनलोड नहीं की है तो आप यहाँ पर ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं with the help of this QR code, right everyone. So let's start with the session. I hope सभी ने लाइक और शेयर कर दिया है। ये लिस्ट ऑफ टॉपिक रहेगा और यहाँ पर आप इसको जरूर रिवाइज करके जाइएगा सो that last minute पे आपको हो सकता है इसमें से कोई ना कोई टॉपिक जरूर देखने को मिलेगा एग्जाम के अंदर। नंबर 1 पे हमारा टॉपिक आता है लॉजिकल इक्विवेलेंस। सारे स्टूडेंट क्लास का फीडबैक आफ्टर the class जरूर देंगे कि आपको ये लास्ट मिनट रिवीजन कैसा लगा। फर्स्ट टॉपिक है आपका लॉजिकल इक्विवेलेंस। ये लॉजिकल रीजनिंग का टॉपिक है जो कि आपसे पूछा जाता है। लॉजिकल रीजनिंग के अंदर आपका लॉजिकल इक्विवेलेंस पूछेगा, एक स्टेटमेंट दे देगा और आपसे पूछेगा कौन सा बताइए इनमें से एक दूसरे के समतुल्य है, कौन सा इसके इक्विवेलेंट है। वहां पर आपको ऐसे नहीं देखना कि वर्ड्स उसमें क्या है, उसमें आपको तीन कंडीशंस चेक करनी है कि वो उसका कन्वर्जन दिया है, ऑब्वर्जन दिया है या फिर कॉन्ट्रापोजिशन दिया है।
कॉन्ट्रापोजिशन दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर उसके बाद अगर मैं बात करूं तो तीन कंडीशन, एक आता है ऑब्वर्स, एक आता है आपके पास कन्वर्स, और नेक्स्ट आ जाता है आपका कॉन्ट्रापोजिशन। क्वेश्चंस नहीं, ब्लैंक स्लाइड के साथ एक रिवीजन रहेगा, कॉन्सेप्चुअल रिवीजन, राइट। ऑब्वर्जन में कन्वर्जन सबसे इजी है। यहाँ पर आप क्या करते हैं, स्वैप कर देते हैं आपके सब्जेक्ट और आपके प्रेडिकेट को स्वैप करते हैं। Let suppose मैंने लिखा ऑल ए आर बी या फिर no A R B, validity की भी बात आती है ना, तो इसका कन्वर्जन क्या होगा, आपने सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को क्या कर दिया, स्वैप कर दिया। आपको पता है ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपका क्या है, प्रेडिकेट है, दोनों को स्वैप कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूँ, उसके साथ साथ यहाँ पर वैलिडिटी की भी बात आती है। वैलिड क्या हुआ, वैलिड इसके अंदर होता है या तो सम का केस या फिर नो का केस। अगर मैं इनवैलिड की बात करूं, यहाँ पर ऑल और सम नोट का केस क्या आ जाता है, इनवैलिड के अंदर आता है। ये आपका आता है फर्स्ट केस। अगर हम ऑब्वर्जन की बात करते हैं, इसमें दो काम करना है हमें। एक नंबर पे आपको क्वालिटी चेंज करना है। क्वालिटी चेंज में आपका ऑल से नो जाएगा, नो से ऑल कन्वर्ट आप कर देंगे। और अगर आपके पास यहाँ पर सम दे रखा है तो सम का चला जाएगा सम नोट, और इसका सम नोट है तो सम दे दिया जाएगा। पहली कंडीशन ये है। दूसरी में आपने क्या करना है, इसके प्रेडिकेट का कॉम्प्लीमेंट कर देना है, प्रेडिकेट का कॉम्प्लीमेंट। और ये हर एक का ट्रू है, ये ऑल का भी वैलिड है, ये नो का भी वैलिड है, ये सम का भी वैलिड है, ये सम नोट का भी वैलिड है। मान लिया मैंने ले लिया केस यहाँ पर, let suppose मैंने लिया some A R B, quality change करो, सम की क्वालिटी क्या आ जाएगी, सम नोट, ठीक है। A as it is, some A R as it is आएगा, नोट बी का कॉम्प्लीमेंट कर दो, क्या बन जाएगा, नॉन बी आ जाएगा। ये केस बन गया आपका ऑब्वर्जन का। अब नेक्स्ट अगर हम बात करें कॉन्ट्रापोजिशन, कॉन्ट्रापोजिशन वैलिड किसका होता है, सिर्फ दो ही केस वैलिड इसमें, एक ऑल का केस वैलिड है और एक आपका सम नोट का केस वैलिड है। इसमें आपने क्या करना है, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को स्वैप करना है, ठीक है, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को स्वैप करना है। आफ्टर that दोनों का क्या करना है, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दोनों का ही कॉम्प्लीमेंट कर देना है। कॉम्प्लीमेंट, इसका एक एग्जांपल देखो, लेट सपोज आपने लिखा some A are not B, हम क्या करेंगे, इसका कॉन्ट्रापोजिशन क्या करेंगे, स्वैप करो, इधर आ जाएगा बी, इधर आ जाएगा ए। Are not को ऐसे कैसे लिखो, इसका कॉम्प्लीमेंट इसके आगे नॉन लगा दो और इसका कॉम्प्लीमेंट इसके आगे भी नॉन लगा दो। तो ये था आप लोगों का पहला टॉपिक, I hope आप सभी को क्लियर है।
जी। अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, ठीक है, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है square of opposition. Square of opposition थोड़ा सा फ्लक्चुएशन है, ठीक है, तो इसलिए बीच बीच में शायद थोड़ा सा आप लोगों को डिस्टर्बेंस भी हो सकता है, थोड़ा सा वॉइस अगर बैकग्राउंड पीछे से अगर नॉइस है तो थोड़ा आज के लिए एडजस्ट कर लेना, ठीक है। स्क्वायर ऑफ ओपोजिशन में आपके चार केसेस हैं। चार केसेस में ये नंबर 2 टॉपिक है आपका। चार केस के अंदर क्या आता है, ये आपका ए, ये ई है, ये आई है, ये ओ है, ठीक है। ऑल आ जाएगा, यहाँ पर आपका नो आ जाएगा, इधर आपका सम आ जाएगा, इधर आपका सम नोट केस आ जाएगा। जब आप बात करोगे इन दोनों के बीच का, ठीक है, या फिर इन दोनों के बीच का, इस केस को बोला जाता है कॉन्ट्राडिक्टरी। कॉन्ट्राडिक्टरी बोलता अगर ये ट्रू है तो ये फॉल्स है, और अगर ये फॉल्स है तो ये ट्रू है। यही कहानी, मतलब कॉन्ट्राडिक्टरी किसके बीच में होता है, ए ओ के बीच में, ई और आई के बीच में। ये जो केस है वो क्या कहलाएगा, कॉन्ट्राडिक्टरी केस कहलाएगा। बातें क्लियर हुई। अब कॉन्ट्राडिक्टरी केस के अंदर अगर हम ये बात करते हैं, then next हमारा पार्ट आता है कॉन्ट्रेरी केस। कॉन्ट्रेरी क्या बोलता है, दोनों एक टाइम पे ट्रू नहीं हो सकते, दोनों एक टाइम पे फॉल्स हो सकते हैं, ये कहलाता है कॉन्ट्रेरी केस। सबसे मेजर कंडीशन है और सबसे मेजरली सवाल यहीं पे आते हैं, ठीक है, ठीक है। बात यहाँ पर क्या आ जाए, एक सेकेंड दीजिएगा मुझे, एक सेकेंड, हाँ ना ओके, ठीक है ना, ओके, अब सही है मेरे ख्याल से, अब पीछे से नॉइज नहीं आएगा आपको। तो इधर आप लोगों का क्या आ जाएगा, कॉन्ट्राडिक्टरी और कॉन्ट्रेरी केस। ये जो केस आता है ये जस्ट कॉन्ट्रेरी का उल्टा है, इसको बोला जाता है सब कॉन्ट्रेरी। ये क्या बोलता है, एक ही टाइम पे ट्रू हो सकता है बट मैं एक ही टाइम पे फॉल्स नहीं मानता हूँ। ऊपर से नीचे का केस है, ये कहलाता है सबऑल्टर्न का केस। सबऑल्टर्न क्या बोलता है, अगर ये यूनिवर्सल ट्रू है तो ये भी आपका ट्रू होगा, और अगर ये फॉल्स है तो ये भी आपका फॉल्स होगा। मतलब आपकी झूठ ऊपर की तरफ चलता है, फॉल्स का केस ऊपर की तरफ, और सबऑल्टर्न का ये केस बन जाता है। तो ये चार केस बनते हैं आपके स्क्वायर ऑफ ओपोजिशन के। I hope second topic भी क्लियर है। नंबर थर्ड पे आपका टॉपिक आता है OSI model. OSI model और TCP/IP model, ये काफी इंपॉर्टेंट है। OSI TCP model की लेयर्स हैं। इसमें आपकी 7 लेयर्स होती हैं, इसमें आपकी 4 लेयर्स होती हैं, ठीक है। ऊपर की जो लेयर्स हैं वो एक ही लेयर में मर्ज कर दी जाती है। जैसे कि इसका निमोनिक भी मैंने बताया है, आज फिर से टेस्ट नहीं देना पड़ेगा, ठीक है, आज फिर से टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। ये कौन सी लेयर है? एप्लीकेशन लेयर है। ये कौन सी लेयर आ जाएगी? प्रेजेंटेशन लेयर आ जाएगी। ये कौन सी आ जाएगी? S4 session, T4 आ जाएगी ट्रांसपोर्ट, N4 आ जाएगी नेटवर्क, D4 आ जाएगी डेटा लिंक और P4 आ जाएगी फिजिकल लेयर। अब ये लेयर यहाँ पर ठीक है, इसको एक लेयर बना दिया फिजिकल डेटा को। सेकंड लेयर TCP/IP में बन जाएगी नेटवर्क। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो बन जाती है ये ट्रांसपोर्ट। इन तीनों को एक ही नाम दे दिया गया है जिसका आप लोगों को नाम रखा गया है एप्लीकेशन लेयर। तो इधर चार लेयर्स हैं और आपसे क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम के अंदर, बताइए एप्लीकेशन लेयर के अंदर TCP/IP के अंदर कौन सी कौन सी लेयर को मर्ज किया गया है। तो प्रेजेंटेशन और सेशन का एक ही चीज यहाँ पर बना दिया है। अगर मैं फिजिकल लेयर की बात करूं, यहाँ जो काम होता है वो बिट्स में, इधर आपका जाता है फ्रेम के अंदर, इधर आपका जाता है पैकेट के अंदर, और आगे इसी तरीके से इधर आपका नॉर्मल क्या करता है, डेटा काम करता है। बातें क्लियर हुई? यहाँ पर आपका क्या करता है, डेटा काम करता है। ये सारी चीजें आपसे छोटे छोटे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और जो फ्रंट एंड पे हम जितने भी प्रोटोकॉल्स देखते हैं, चाहे FTP की बात करें, SMTP की बात करें, टेलनेट की बात करें, तो ये इंपॉर्टेंट चीजें आप लोगों की क्या हो जाती हैं, एप्लीकेशन लेयर पे काम करती हैं। एक आता है इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल TCP UDP कहाँ पे काम करता है? TCP UDP आपका ट्रांसपोर्ट के ऊपर काम करता है। नेक्स्ट अगर हमारा फोर्थ टॉपिक की अगर मैं बात करती हूँ, फोर्थ टॉपिक आता है आपका इंटरनेट, इंट्रानेट, एक्स्ट्रानेट। इंट्रानेट आपका क्या माना जाता है, एक प्राइवेट नेटवर्क माना जाता है और यहाँ पर आप शेयरिंग नहीं करते हो बहुत ज्यादा। अगर आपका बहुत पर्सनल है तो आपने शेयर कर लिया, मतलब एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन का है, और यहाँ पर सिक्योरिटी चेक काफी क्या होता है, हाई होता है सिक्योरिटी। नंबर 2 पे अगर मैं बात करूं एक्स्ट्रानेट, ये आपका कुछ आप शेयर कर लेते हो, ऐसा नहीं है सब कुछ शेयर कर लिया, यहाँ पर आपके कुछ शेयरिंग होता है, जो भी आपके मान लिया पार्टनर्स हैं या फिर आपके सब्सक्राइबर्स लगा लीजिए, जो भी एनरोलमेंट जिसने कर रखा है, तो एक्स्ट्रा नेट में कुछ चीजें आप शेयर कर लेते हो। ये मिडिल लेवल की सिक्योरिटी आप बोल सकते हो, ना ज्यादा हाई ना फिर इसमें कम। अगर मैं इंटरनेट की बात करती हूँ तो इंटरनेट आप लोगों का लेस सिक्योर है और ये क्या मान लिया जाता है, पब्लिक मान लिया जाता है। और वैन अगर बात करें वाइड एरिया नेटवर्क किसका एग्जाम्पल है, आपका इंटरनेट का ही एग्जाम्पल आ जाता है। I hope ये फोर्थ टॉपिक भी क्लियर है। नंबर 5 पे अगर मैं बात करूं, हमारे पास टॉपिक आता है NEP 2020 के इंपॉर्टेंट ईयर्स आते हैं। NEP 2020 में अगर वो आपसे पूछे GER आपको कब तक करना है हायर एजुकेशन के अंदर, तो याद रखना 50% करना है और वो भी 2035 तक।
अगर आपसे पूछे GER higher education में कितनी करनी है, 100%, वो कितनी है बाय 2040, सॉरी 2030 यहाँ पर आ जाएगा। अगर आपसे पूछे वोकेशनल एजुकेशन में एक्सपोजर कितना करना है, वोकेशनल एजुकेशन में एक्सपोजर 50% करना है, वो भी कब तक, 2025 तक। जितने हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं उनको क्या बनाना है, मल्टी डिसिप्लिनरी बनाना है, राइट। मल्टी डिसिप्लिनरी बनाना ऑल हायर एजुकेशन को कब तक करना है, by 2040। At least one higher education, at least one higher education क्या हो जाए, हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर बन जाए, उसको आपने बनाना तो बन जाएगा आप लोगों का 2030 आ जाएगा। ये मेजर ईयर्स हैं आप लोगों के, मेन मेन चीजें मैंने आपको करवाई हैं, ऐसा नहीं कि पूरी कंप्लीट NEP हमने रिवाइज करा दी है। उसी के साथ साथ NEP 2020 के अंदर क्या आता है, एक हायर एजुकेशन आपका कमीशन बनाया जाता है जो आगे UGC को रिप्लेस करेगा। इसके अंदर चार वर्टिकल्स आते हैं। एक वर्टिकल है आपका NHERC जो एक रेगुलेटर के तरीके से काम करेगा। Then उसके बाद क्या करता है NAAC, ये अक्रेडिटेशन का काम करेगा। Then आपका एक आता है HEGC, ये ग्रांट और फंडिंग का काम करेगा। और ये क्या है आपका जनरल एजुकेशन काउंसिल है जो कि आपका अकेडमिक की तरफ क्या देगा, लर्निंग आउटकम की तरफ ध्यान देगा। ये चार, इसको लर्निंग आउटकम ऐसा कुछ वर्ड भी इसके लिए क्या किया जाता है, यूज किया जाता है। बातें क्लियर हुई? तो ये था आप लोगों का फिफ्थ टॉपिक। नंबर 6 टॉपिक की बात करूं मैं, टाइप्स ऑफ मेमोरी या फिर मेमोरी हिरार्की आ जाती है, मेमोरी हिरार्की आ जाती है, ठीक है। मेमोरी हिरार्की के अंदर क्या था, इसके अंदर आपका सबसे टॉप पे अगर मैं बात करूं तो क्या आते हैं, रजिस्टर। Then next पे अगर मैं बात करूं तो क्या आते हैं, कैशे। Then आपके पास क्या आती है, प्राइमरी मेमोरी, और फिर उसके बाद क्या आती है, सेकेंडरी मेमोरी आती है। सेशन को देखो लाइक शेयर आपने जरूर करना है because session is very very important, और आपको ये चीज जरूर ध्यान रखनी है कि यहाँ से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको फंसेगा ही फंसेगा। रजिस्टर आप लोगों के क्या हो जाते हैं, रजिस्टर्स यहाँ पर सबसे फास्टेस्ट है। जैसे जैसे नीचे की तरफ आओगे स्पीड आपको क्या मिलेगी, स्लो। ये क्या है आपके कॉस्टली हैं, और जैसे जैसे नीचे आओगे तो ये क्या है आपके लेस कॉस्टली हैं। बातें clear? Register, cache, primary, secondary, ऊपर कॉस्टली है, यहाँ पर लेस कॉस्टली है। ये फास्टेस्ट है, ये आपके स्लो पड़ जाते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पर इसके एक्सेस टाइम की, ये सबसे स्पीड से क्या होता है, इनका एक्सेस होता है क्योंकि इनका प्रोसेसर के बिल्कुल नजदीक है ये, ठीक है। फिर कैशे बहुत नजदीक है, फिर प्राइमरी। रामू चाचा प्लीज समोसा, इसकी मैंने आपको ट्रिक भी बताई है। तो एक्सेस स्पीड की बात करें, इसकी सबसे फास्टेस्ट तरीके से एक्सेस होगा, जैसे जैसे नीचे जाते जाओगे वैसे ही इसका क्या होगा, स्लो एक्सेस है। कैशे आप लोगों की देखो, प्राइमरी में क्या आता है, एक आता है रैम, एक आ जाता है रोम।
रैम आपकी क्या है, स्टैटिक रैम है आपकी, एक आ जाती है डायनामिक रैम। रोम आपकी क्या है, एक होती है प्रोम, एक होता है ई प्रोम और एक होता है डबल ई प्रोम। बात है क्लियर? तो ये इस तरीके से आप लोगों को याद रखना है। नंबर 7 टॉपिक की अगर मैं बात करती हूँ, आपके इंपॉर्टेंट कमीशंस की बात करते हैं, इंपॉर्टेंट कमीशन के ईयर्स की बात करते हैं। जैसे अगर हम बात करते हैं वेरी इनिशियल लेवल पे, हम शुरू से ही अगर बात करें तो मान लीजिए मैकुले मिनट से ही शुरू कर देते हैं। आपका मैकुले मिनट कब आता है, 1835 के अंदर, राइट, मैकुले मिनट आ जाता है। फिर आपका क्या आता है, वुड डिस्पैच आता है। वुड डिस्पैच यहाँ पर कब आता है, 1854 में। उसी के रिजल्ट 1857 में 3 यूनिवर्सिटी आती है, बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता आती है, मेजर यूनिवर्सिटीज आती है। फिर उसके बाद एक इंपॉर्टेंट कमीशन जिसमें हंटर कमीशन है 82-83 के अंदर आता है, जिसने बहुत सेग्रीगेशन का काम किया था, सारी चीजें अलग थलग कर दो, हंटर कमीशन ने ये चीज किया था। Then major है ये। 1917 में आपका सेडलर कमीशन आता है। सेडलर कमीशन ने क्या किया था, कलकत्ता यूनिवर्सिटी के लिए मेजर मेजर अपने काम किए थे, ठीक है। ये मान लीजिए कलकत्ता यूनिवर्सिटी का ही सारा काम किया था इसने, इतना मान के चलिएगा। फिर अगर मैं बात करूं 1902 और 1904, ये रोल प्ले सबसे इंपॉर्टेंट किसका आता है, Indian university act, Indian university commission का आता है। किसकी अध्यक्षता था, लॉर्ड कर्जन, ठीक है। और किसने इसकी वो चेयरमैनशिप किसके हाथ में थी, टी रेले के हाथ में थी। बात क्लियर हुआ। और बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता किसके मॉडल पे थी ये, लंदन यूनिवर्सिटी के मॉडल पे ये तैयार की गई थी। यूनिवर्सिटी के रिफॉर्म्स के रिगार्डिंग इस कमीशन ने काम किया था। अगर मैं पोस्ट इंडिपेंडेंस की बात करती हूँ तो पोस्ट इंडिपेंडेंस में मेजर मेजर क्या आता है, अच्छा इसमें ये भी देख लो। फिर उसके बाद जैसे 35 के अंदर आपका नाई तालीम आता है जिसको वर्धा स्कीम बोलते हैं, 44 में सर्जेंट आ जाता है। इन the same way 48 के अंदर कौन सा कमीशन आता है, राधा कृष्ण कमीशन आता है। राधा कृष्ण था, इसकी अध्यक्षता किसने की थी, एस राधा कृष्ण ने किया था। अगर मैं 52 के अंदर करती हूँ, यहाँ पर कौन आता है, मुदालियर कमीशन। इसको और क्या बोला जाता है, सेकेंडरी बोला जाता है इसको, यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन। 64 की अगर हम बात करते हैं तो कोठारी कमीशन आता है, और कोठारी कमीशन की अध्यक्षता किसने की थी, डीएस कोठारी ने की थी। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं 1968 में क्या आती है, फर्स्ट पॉलिसी आती है। 1976 के अंदर एजुकेशन को कंकरेंट लिस्ट में डाल दिया जाता है। आफ्टर that 1976 में कंकरेंट में 86 में एक और पॉलिसी आती है जिसको NP 86 बोला जाता है। अब इसके अंदर कुछ जैसे KVS NVS वगैरह 86 की पॉलिसी में बात हुआ था। एक आता है प्लान ऑफ एक्शन आता है 82 के अंदर। यहाँ पर एक कमेटी आती है, I guess Narayan मूर्ति थी, सॉरी मुझे अभी ट्रिगर नहीं किया है, ओके, बहुत फैक्चुअल चीजें हो जाती हैं। तो 1992 के अंदर 86 की जो पॉलिसी रिव्यू की जाती है तो 1992 के अंदर कुछ यहाँ पर चेंजेस आते हैं, तो एक प्लान ऑफ एक्शन हम इसको बोल सकते हैं। फिर अगर हम बात करते हैं 86 के बाद 2020 के अंदर जो आप लोगों की 21st century की पॉलिसी आती है तो 2020 के अंदर है, जो कि इंडिया को एक नॉलेज इकोनॉमी बनाना है। बीच में 2000 अगर मैं 5 से 7 के आसपास की बात करूं 5 से 7 के आसपास की बात करूं तो उस टाइम पे ना पिट्रोडा जो है, सैम पिट्रोडा या नेशनल नॉलेज कमीशन, ये काफी एक्टिव रहा है। 2005 में आता है, 2006 में वेबसाइट आती है, 2014 में इसको डिफंक्ट कर दिया जाता है, 2009 में ये क्या करता है, अपनी रिपोर्ट को सबमिट कराता है। तो ये थे इंपॉर्टेंट कमीशन और कमेटीज थे। I hope ये टॉपिक भी आप सभी का मेजरली रिवाइज हो गया है। नेक्स्ट आता है आपकी इंडियन लॉजिक में 6 प्रमाण आते हैं, जिसमें एक आता है आपका परसेप्शन, एक आता है आपका अनुमान, नेक्स्ट आता है आपका उपमान, नेक्स्ट आ जाता है मेरा यहाँ पर उपमान के बाद अगर मैं बात करूँ अर्थपति भी आता है, जरूरी नहीं है क्रोनोलॉजी आप याद रखो। एक आता है अनुपलब्धि। परसेप्शन जब आप डायरेक्ट नॉलेज लेते हो, अनुमान जब इनडायरेक्ट नॉलेज लेते हो, बट इसका बेस क्या होता है, या कहीं ना कहीं परसेप्शन के थ्रू ही आप क्या अनुमान लगा पाते हो, और अनुमान के अंदर आपके क्या आ जाता है, फोन स्टेप को आप फॉलो करते हो, प्रतिजना, हेतु, उदाहरण, उपमान, उपनय और निगमाण। उपमान में हम कंपैरिजन और कीवर्ड यहाँ पे कंपैरिजन और एनालॉजी आ जाता है, आप किसी चीज की सिमिलरिटी के भी आप अंदाज लगाते हो। इधर आप सिचुएशन देख के क्या करते हो, पोस्टुलेशन करते हो, मतलब यहाँ पर आप सिचुएशनल एनालिसिस लगाते हो भी ऐसा है, दिन में नहीं खाता तो रात को खाता है। शब्दा क्या होता है, किसी ट्रस्ट वर्दी पर्सन के वर्ड्स के ऊपर क्या करना, रिलाय करना, ट्रस्ट वर्दी पर्सन के वर्ड्स पे रिलाय करना। और अनुपलब्धि में क्या आ जाता है, अनुपलब्धि का मतलब होता है जब आप किसी चीज के अभाव में भी ज्ञान ले, अभाव, ठीक है, अभाव जैसे कि कोई भी क्लास में टीचर नहीं है, शोर आता है तो ऑब्वियस आप दूर से बता दोगे पक्का क्लास के अंदर टीचर एब्सेंट है। तो ये थे आपके टाइप्स ऑफ प्रमाण। नंबर 9, ठीक है, सेकंड लास्ट अगर टॉपिक की बात करें, 9 नंबर पे आपका आ जाता है न्याय और अरिस्टोटल, न्याय और अरिस्टोटल सिलोइज्म। ये 5 स्टेप सिलोइज्म है, ये 3 स्टेप सिलोइज्म है। अगर मैं टर्म्स की बात करूं, इसमें भी 3 टर्म है, इसमें भी 3 टर्म है। यहाँ पर टर्म कौन सी है, पक्ष, हेतु और साध्य। यहाँ पर टर्म है माइनर, मिडल और मेजर, ये टर्म्स हैं। ये बोलता है कि मेरे लिए इंडक्शन और डिडक्शन, निगमनात्मक और आगमनात्मक दोनों क्या है, सेम चीजें हैं। ये बोलता है मेरे लिए इंडक्शन अलग है, डिडक्शन को मैं अलग मानता हूँ। अरिस्टोटल की कहानी है ये। उसके साथ साथ यहाँ पर जो इन्फेरेंस चलता है, पप्पू पर्टिकुलर से पर्टिकुलर थ्रू यूनिवर्सल चलता है। एंड लास्ट न्याय सिलोइज्म क्या होता है, इसका जो नेचर है, इसका डिडक्टिव, इंडक्टिव, फॉर्मल, मटेरियल, ये इसका नेचर है। लेकिन आपका अरिस्टोटल क्या है, डिडक्टिव और फॉर्मल जाता है। ये आपका था 9th number का टॉपिक। और यहाँ पर ये मतलब ये अराउंड 8-10 के आसपास हमने टॉपिक कर लिया, जैसे कि फोन हमने यहीं पे मिक्स कर लिया है, ठीक है। उसके बाद एक हेतुआ भाषा आ जाता है। हेतुआ भाषा के अंदर जैसे फैलेसीज की मैं बात करूँ, यहीं पे लिख के बता देती हूँ मैं, इसी पार्ट पे यहाँ बता देती हूँ। नंबर 10 टॉपिक आपका हेतुआ भाषा। हेतुआ भाषा में क्या होती है, 5 फैलेसी हैं, जिसमें पहली फैलेसी की अगर मैं बात करूँ वो क्या है, सव्यभिकारा, मतलब जब आपकी इररेगुलर क्या रहेगी, मिडल।
इर्रेगुलर मिडल रहेगी। इर्रेगुलर मिडल के बाद नेक्स्ट आपके पास क्या आ जाएगी, असिद्धा फैलेसी। असिद्धा फैलेसी में मिडल टर्म क्या होगी, अनप्रूव्ड मिडल होगी। ये कीवर्ड्स हैं डायरेक्टली इसके, वन वर्ड जो होते हैं आपके। अगर मैं यहाँ पर बात करती हूँ सत्य प्रतिपक्षा, सत्य प्रतिपक्षा, यहाँ पर एक जो मिडल है, जैसे मैं अल्कोहल के एग्जाम्पल लेती हूँ ना, दूसरी मिडल को क्या करती है, कॉन्ट्राडिक्ट करती है। एक मिडल दूसरे मिडल को कॉन्ट्राडिक्ट करती है। नेक्स्ट अगर हम बात करती हूँ, एक मिडल दूसरी को कॉन्ट्राडिक्ट करती है। अगर यहाँ पर बाधिता की बात करते हैं तो बाधिता फैलेसी में एक जो मिडल टर्म है आपकी, उसको कोई प्रमाण कॉन्ट्राडिक्ट करता है। जैसे कि परसेप्शन, मैं बोलती हूँ ना कि मैंने फायर को ठंडा समझा, फायर को टच किया, मेरा हाथ जल गया, तो ये आप लोगों की क्या आ जाती है, फैलेसी आ जाती है। तो सव्य विचारा है, असिद्धा फैलेसी आप लोगों की अनप्रूव्ड मिडल है, सत्य प्रतिपक्ष, और एक आती है आपकी विरुद्ध फैलेसी। नेक्स्ट आते हैं विरुद्ध फैलेसी। यहाँ पर क्या होती है, सिंपल आपकी मिडल टर्म कॉन्ट्राडिक्ट करती है। तीनों में कॉन्ट्रडिक्शन वर्ड है, यहाँ पे मिडल कॉन्ट्राडिक्ट करती है, ये किसी प्रमाण के साथ कॉन्ट्राडिक्ट करती है, एक मिडल दूसरे मिडल को कॉन्ट्राडिक्ट करती है। तो ये था आपका एक बहुत अच्छा सा रिवीजन सेशन जिसमें 10 टॉपिक मैंने बहुत सडन तरीके से रिवाइज कराने की कोशिश की है with the help of keywords. So I hope session is informative. Do like and share this important session. Rest of December batches हमारे शुरू हो चुके हैं, आप इस नंबर पे कनेक्ट करें for detail information. Paper 1 plus paper 2 इसमें एडेड रहेगा, ये सारे फीचर्स इसके अंदर आपको अवेलेबल रहेंगी और फॉर paper 1 बुक आप इसको रेफर कर सकते हैं, ये अवेलेबल है दोनों ही लैंग्वेजेस के अंदर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, कल यानी कि आपका एग्जाम है 18 June का, आपका लाइव एनालिसिस रहेगा फ्रॉम डायरेक्ट सेंटर, तो आप लोग वहां पर इस एनालिसिस को जरूर देखिए, क्योंकि आप लोग जैसे सेकंड शिफ्ट वाले स्टूडेंट हैं उनको तो ये बहुत मेजरली क्या करना है, मेजरली यहाँ पर हेल्प करने वाला है। So I hope this piece of information is informative. Thank you so much. Like and share this important session और give your valuable feedback in the comment section कि आपको ये सेशन कैसा लगा है लास्ट मिनट रिवीजन की फॉर्म में। Bye bye, take care.